उत्तराखंड हाईकोर्ट ने कुमाऊं और गढ़वाल आयुक्तों को वनों के बीचों बीच लगे बिजली के तारों और विज्ञापन बोर्डों को हटाने का आदेश जारी किया है। साथ ही चेतावनी दी है कि दोबारा ऐसा किया गया तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि nainital उच्च न्यायालय में पेड़ों में गैरकानूनी तरीके से लगाए गए बिजली की तारों और विज्ञापन बोर्डों के खिलाफ एक जनहित याचिका दायर की थी। वहीं मुख्य न्यायाधीश रमेश रंगनाथन और न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा की खंडपीठ ने कुमाऊं आयुक्त और गढ़वाल आयुक्त को आदेश जारी करते हुए कहा कि दो माह के भीतर पेड़ों से विज्ञापन बोर्ड और बिजली के तारों को हटा दिया जाए।
ये मामला इस विषय को लेकर दायर किया गया था कि जो राज्य में सार्वजनिक स्थान पर पेड़ लगे हुए हैं उनका व्यावसायिक इस्तेमाल किया जा रहा है और कीलें, बोर्ड, होर्डिंग इत्यादि लगाकर जो है उनको नुकसान पहुंचाया जा रहा है, जिसकी वजह से अनटाइमली पेड़ गिर रहे हैं। तो और ये जो वृक्ष संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर और जो Uttarakhand defacement of public property act का प्रोहिबिशन का एक्ट है 2003, उसका वायलेशन है और इनमें कोई कार्रवाई संबंधित अधिकारी नहीं कर रहे हैं। इस मामले को लेकर जनहित याचिका दायर की गई थी।
क्या कोर्ट ने आज कहा?
आज कोर्ट ने इसमें कमिश्नर कुमाऊं और कमिश्नर गढ़वाल को डायरेक्शंस दिए हैं कि वो दो माह के अंदर अप्रोप्रिएट डायरेक्शंस इशू करें सबऑर्डिनेट ऑफिसर्स को अपनी जुरिडिक्शन के अंदर, और जहां इस प्रकार के व्यावसायिक प्रयोग को प्रतिबंधित करें और वृक्ष संरक्षण अधिनियम और जो prevention of defacement of public property act है उनका अनुपालन सुनिश्चित करें। और साथ ही ये भी कहा है जितने सरकारी विभाग हैं वो भी अपने बोर्ड पेड़ों से हटाएं और ये भी सुनिश्चित करें कि भविष्य में पेड़ों को किसी भी प्रकार से व्यावसायिक प्रयोगों के लिए नुकसान न पहुंचाया जाए।
वहीं याचिकाकर्ता दुष्यंत मैनाली ने बताया कि जो राज्य में सार्वजनिक स्थानों पर पेड़ लगाए गए हैं उनका व्यावसायिक इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसको लेकर याचिका दायर की गई थी। अधिकारी कोर्ट के आदेश का कितना पालन करते हैं ये तो आने वाला समय ही बताएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए nainital से भूपेंद्र रावत की रिपोर्ट।